दोसो आज आओ एक मुद्य ते गल कर दे मुद्दा है कि काफी समेतों 1188 सहाइक फरफेसर्स ते लाइब्रेरियन दी जड़ी परती दे जड़ा विवाद चल रहे है तुसी जान दे होंगे कि मगली सरकार ने जानी की 2021 अक्तूबर 2021 दे विच कॉंग्रेस पार्टी दी सरकार ने 25 सालावाद सहाइक फरफेसर्स ते लाइब्रेरियन दी रेगुलर परती शुरू कीती और पहला ता बहुत ही नुकसान हो गया साड़े पंजाब्दा 25 सालावाद परती जड़ी है यह रही कारण है कि आज जड़े साड़े लोग है वो देश तो बार्दा रुका रहे ने एवन कि आज भी अगर अंकड़े कर लिए तद संताली कॉलेजिस जड़े साड़े हैगे ने उरे विच्छ स्तारा तो अठारा रेगुलर जड़े पंजाबी दे फ परफेसर वी दी गाल करिए तद तद वी कई कॉलेजिस संतालीयां विच्छों 18 कर दे उता हूँ खा लिए पंजाबी मां बोली दी चर्चा तो ज़रूर हों दी है पंजाबी बोलन बारे क्या जाना है पंजाबी ते बहुत जारे फोकस किता जाना है हर व्यक्ति खड़ा ह के गाल काया दिन दा कि पंजाबी गाल करनी चाहिए बड़ी चंगी गाल था पंजाबी सर्ड़ी मा बोली ए लेकिन पंजाबी पड़ाउन वाले लोग आज वी साड़े कॉलेजिस दे वेच नहीं हान। मैं यह नहीं कह रहे है कि होना ली सरकार दी काल करना है मगलिया सरकारा दी काल करना है। बड़ी मुश्किल नाल एउपर आला होया, सरकार जिनो चारक पहला था राज-े-माहराजां दी सरकार सी गी, तुसी कहांगे थोड़ी ही सी गी, साधी ही सी गी, लेकिन चार मीने साड़े कुले समा मिलिया जिरे वेचे कोशिश किती गई कि फरफेसर से बाना दी परती हो सके लेकिन कुछ कारणा करके उसी उन्हों प्रॉपर जगाती लेकि नहीं जा सके जितो तक प्रॉपर इंप्लिमेंटेशन नहीं होई सो दोस्तों होन भी एजड़ी परती है काफी विवादां दे विच है काफी लोग साड़े लोग तरना एक फरंट है जड़ा कई चिर्तों तरने मुझारे सरकार ना लड़ाई लड़ा रहे अब दे हाग कान दी लड़ाई यह थे मैं एवी दसना चौना है कि इरे विचों छे सो सत लोगा नो जोईन करा लिया गया सी यह ओ लोग संजड़े आ दिया नौकरियां प्राइवेट जहां सरकारी अधारे तों छड़ किया इसन क्योंकि एरे नो एकाज से की होना सी असिस्टन्ट परफेसर जहां विचों केवल एक सो बाईयानू स्टेशन अलोट होए है जानी कि स्टेशन अलोट होए उननो जगा अलोट होगी ते उननो आज थन्खा मिल रही है लेकिन 483 दे करीब लगबग उना 677 दे विचों भी लोग पेंडिंग है उनननो स्टेशन अलोट नहीं होए ते सरकार हज किसे परकार वी कोई थन्खा उननो नहीं मिल रही है कोगी स्टेशन ही अलोट नहीं है तो उननो थन्खा की ने देनी सी ते 300 पजादे करीब लगबग साड़े 300 जिनननो जोइनिंग लेटर हजे तक नहीं मिल रही है जेडे वचारे नौकरियां छड के आई सन जनना रिकार बैंच ने उनने किया कि सरकार आफ़ दा स्टैंड एरे ते क्लियर करें लेकिन सरकार वनों किसे परकार दा कोई स्टैंड क्लियर नहीं कीता गया अगर सरकार दा मन होंदा ता सरकार एकल के सकदी सी ठोके चाती ठोके गल के जा सकदी सी कि ए तमाम परती परकिरिया दे आए जड़ी परती है कॉंग्रेस ने कीती है ते एना ते ज़्यादा तवज्जों देन दी लोड नहीं है लेकिन मैं सरकारनों बेंती करनी चोना है तमाम लोग जिनने भी सरकारी लोग है इन तमाम लोगा ने बड़िया आसा दिनाल पौड़ी सरकार लेके आए मैंनों गाने काफी वड़ी तदादे वेच सरकार नों बड़ौन दा कम कीता है वोटां पाइगे लेकिन सरकार उना तमाम लोगा ना केवल परती एस परती ता है ही है ग्यारा सुटवजा लोगा ने अंदे की ता हो रही है इना लोगा ने ता अंदे की हो रही है एस दे नाल नाल तुमाम सरकारी अदार हैं दे आज लोग किते न किते दुखी महसूस कर रहे हैं मैं बेंटी करनी चौन है कि ये ओ लोग ने जिनाने जाके साड़े बच्चे नो सेथ देनी है जिस तरह की मैं गल कीती कि साड़े संताली कॉलेजिस दे विच के वर ठारा हैं प्रफेसर्स ने रेगुलर पोस्ते पिजबी ते कौन पढ़ाएगा पिजबी तो अगर असी विद्या दा इस उदारे नो उपर चुकना चौने रा म्यार उपर उचा चुकना चौने तो सानू सब तो पहलना सारे कामकार चढ़ के एस वल तवज्जो देनी चाही दिया और मैं अमीद करांगा कि पंजाब दे मुख मंत्री किरपा करके इना लोगा वल त्यान दिन काफी चिर्तों ए आप दी लडाई लड रहे हैं लेखिन एना वाल कोई त्यान दिपता नहीं जा रहे हैं स्टैंड स्पष्ट करन क्लियर करन ते एना नू तमाम लोगा नू जड़े 483 लोगा ए एना नू स्टेशन अलोट करके एना दी थनका शुरू किती जावे और तिन सो पजा दे लड़ी सरकार लड़ाई लड़े और आवदा क्लियर स्टैंड जड़ाए मान जोग अदालत दे सामने रखे ता जो एना मेरे प्रामा नू उनना दे चुले ते आस ती किरन जागे कि सरकार साड़ी लड़ाई लड़ी है दवाली वी उपर आंधी जान दी है मैं अमीद कराँगा कि पगवान सिंह मान साब इना नू कोई दवाली ते इना नू सद के इना क्या जावे कि चिंता ना करो असी सरकार थोड़ा साथ है कि और इना लोगार नू मैं कहना चोना है कि जिते साड़ी जरूरत होए असी झानू कराया लेकिन आसी ती ताहरा है थोडी हर प्रकार दी लड़ाई लंच तोसी तर ना लगाऊंगे था असी थोड़ा साथ दे मानगे तोसी सानू कहाऊंगे था असी तद भी थोड़ी लड़ाई लड़ाई